हेलो एवरीवन, तो आज है फिफ्टींथ ऑफ जनवरी और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारा सोशल मीडिया है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप चाहें तो इसे ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे सेशन का पीडीएफ प्रोवाइड किया जाता है। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जल्दी से जाके कमेंट सेशन में जय हिंद लिख दीजिए, ठीक है। तो पहला वर्ड है प्लॉड। अगर प्लॉड की बात करें तो एक वर्ब है। तो आप यहाँ पे पिक्चर आपके सामने पहले आ रहा है, तो आप अगर पिक्चर के थ्रू अगर आप इसका आंसर बता पाएंगे तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो प्लॉड की बात करें तो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है walk doggedly and slowly with heavy steps. तो जब हम लोग रेत पे चलते हैं, जो है जहाँ पे ये सारे सेंट्स वगैरह होते हैं, तो उस पर हम लोग को हेवी स्टेप्स के साथ चलना पड़ता है क्योंकि उसमें हम ढंग से नहीं चल पाते हैं, ठीक है। तो प्लॉट मतलब क्या हो गया कि थके कदमों से चलना। रेत में आप चलेंगे तो बहुत जल्दी थक जाएंगे क्योंकि उसमें ज़मीन धंसने लगता है, ठीक है, अंदर की तरफ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो रेत पे आप ज़्यादा तेज़ नहीं भाग सकते। सिनोनिम्स की बात करें तो ट्रज, लंबर, स्लॉग, ट्रम्प, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो साथ में पेन पेपर लेके बैठ जाइएगा और जो भी वर्ड यहाँ पे कवर कराया जा रहा है उसे नोट करते रहिएगा, ठीक है। नोट करने से चीज़ें जल्दी याद होती है। तो चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है अर्डेंट। अर्डेंट एक एडजेक्टिव है। अर्डेंट क्या है, एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है वेरी इंथुसियास्टिक और पैशनेट, यानी कि जो क्या हो काफ़ी ज़्यादा ऊर्जावान हो, पैशनेट हो, उसको क्या बोलेंगे, अर्डेंट बोलेंगे, यानी कि उत्साही। कोई जो, जो मतलब कि कुछ करने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो उसको अर्डेंट बोल सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो वेहमेंट हो जाएगा, फॉर्वेंट हो जाएगा, एविड हो जाएगा या फिर विगोरस हो जाएगा। तो ये सब क्या हो गया, इसके सिनोनिम्स हो गए। तो वर्ड क्या हो गया, अर्डेंट हो गया, जिसका मीनिंग होता है उत्साही। जैसे कि आप पिक्चर में यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी यहाँ पे दिख रहे हैं महिला, ये क्या है, काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड दिख रही हैं, ठीक है। तो वर्ड क्या हो गया, अर्डेंट जो एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग उत्साही होता है। वेहमेंट, फर्वेंट, एविड या फिर विगोरस इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। थर्ड वर्ड की बात करें तो थर्ड वर्ड क्या है, टेब्लॉइड। टेब्लॉइड यहाँ पे एक क्या है, नाउन है जिसका मीनिंग होता है a tabloid is a newspaper that has a small pages, short article and lots of photograph. तो टेब्लॉइड क्या है, एक तरह का न्यूज़पेपर है जिसमें छोटे छोटे पेज होते हैं, छोटे छोटे आर्टिकल होते हैं और बहुत सारे फोटोग्राफ होते हैं, यानी कि छोटा अखबार इसको बोल सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो गैजेट, डेली, जर्नल्स या फिर पीरियोडिकल, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो यहाँ पे कुछ इस तरह का बात हो रहा है, जो छोटे छोटे अखबार होते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा पिक्चर्स लगे होते हैं और छोटे छोटे आर्टिकल रहते हैं, ठीक है।
फोर्थ वर्ड है रैम्बलिंग। रैम्बलिंग की बात करें तो एक नाउन है, इसका मीनिंग होता है passing from one topic to another और लॉन्ग एंड कंफ्यूज स्पीच और राइटिंग। कोई जो एक टॉपिक से दूसरे टॉपिक पे क्या कर रहा है, पास कर रहा है, और लॉन्ग एंड कंफ्यूज स्पीच और राइटिंग मतलब कोई कंफ्यूजियस राइटिंग लिख रहा लिख रहा है, ठीक है, या स्पीच, तो उसको क्या बोलेंगे, रैम्बलिंग बोलेंगे, यानी कि कोई चीज़ जो घुमावदार हो। सिनोनिम्स की बात करें तो डिसल्ट्री, मैंडरिंग, वांडरिंग या फिर सर्क्यूटस, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड क्या हो गया, रैम्बलिंग हो गया। रैम्बलिंग ये क्या है, नाउन है जिसका मीनिंग होता है घुमावदार। डिसॉल्ट्री, मैंडरिंग, वांडरिंग या सर्क्यूटियस इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। फिफ्थ वर्ड है run down the clock. Run down the clock की बात करें तो इसका मीनिंग होता है the waste time at the end of a match such as it is terminated by running out of time. मतलब जो टाइम क्या हो जा रहा है, वेस्ट हो जा रहा है मैच के एंड के दौरान और उसको टर्मिनेट किया जा रहा है running out of the time, तो उसको क्या बोलते हैं, रन डाउन the clock, यानी कि समय बर्बाद करना। जो मतलब टाइम हम लोग वेस्ट कर देते हैं तो उसको क्या बोलेंगे, रन डाउन the clock बोल सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो स्क्वेंडर, प्रीटर, वेस्ट या फिर डिसिपिट या स्पेंड हो जाएगा, ठीक है। तो वर्ड क्या हो गया, रन डाउन the clock, ठीक है, जिसका मीनिंग क्या होता है कि समय बर्बाद करना, और यहाँ पे इसके सिनोनिम्स आपको देखने को मिल जाएंगे, स्क्वेंडर, फ्रीटर, वेस्ट, डिसिपेट या फिर स्पेंड। इसके अलावा आपको ऑलरेडी कुछ पता होगा तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए कुछ, मतलब जैसे ये जो ये वर्ड हो गया तो इससे रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन, ठीक है। और अब होमवर्क का बात कर लेते हैं। तो जो भी आप यहाँ पे वर्ड सीख रहे हैं इससे कोशिश कीजिए सेंटेंस बनाने का, और सेंटेंस बनाते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। अगला वर्ड है रिपरक्यूशंस। रिपरक्यूशंस की बात करें तो एक नाउन है, क्योंकि लास्ट में आई ओ एन आया है, तो जब भी वर्ड लास्ट में आई ओ एन देखने को मिले तो वर्ड मोस्टली नाउन हो जाता है, क्योंकि आई ओ एन एक नाउन सफिक्स होता है। इसका मीनिंग होता है the effect that an action, event और decision has on something specially a bad effect. मतलब कोई इफेक्ट पड़ना किसी काम पे, कोई इवेंट पे या किसी डिसीजन पे, और वो इफेक्ट कैसा हो तो बैड होना चाहिए, तो उसको रिपरक्यूशन बोलेंगे, ठीक है, यानी कि प्रभाव, बुरी प्रभाव पड़ जाना किसी चीज़ पे। सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स कॉन्सिक्वेंस हो सकता है, रिजल्ट हो सकता है, इन्फ्लुएंस हो सकता है या फिर इम्पैक्ट हो सकता है। तो वर्ड क्या हो गया, रिपरक्यूशन हो गया, जो एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है प्रभाव। क्या होता है प्रभाव, बुरा प्रभाव पड़ना किसी चीज़ पे, कॉन्सिक्वेंस, रिजल्ट, इन्फ्लुएंस या इम्पैक्ट इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, इग्नोमिनियस। देखिए यहाँ पे लास्ट में ओ यू एस आ रहा है, तो जब भी वर्ड लास्ट में ओ यू एस दिखे तो वर्ड एडजेक्टिव हो जाता है। क्या हो जाता है, एडजेक्टिव हो जाता है, ठीक है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग हो जाता है डिजर्विंग और कॉजिंग पब्लिक डिसग्रेस और सेम।
यानी कि इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा? लजाकर या फिर नीच, ठीक है। तो इग्नोमिनियस मतलब क्या हो गया? लजा होना किसी को, मतलब पब्लिकली क्या होना, किसी को सेम फील होना, उसको क्या बोलेंगे? इग्नोमिनियस हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो नोटोरियस, ओप्रोब्रियस, रेप्रोब्रेट या फिर डिप्रेव्ड, ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो I hope आपको सारे वर्ड अच्छे से समझ में आ रहा होगा और सेशन एंजॉय कर रहे होंगे। तो सेशन अच्छा लग रहा है तो नहीं लाइक किए हैं तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट वर्ड है कॉन्टीजेंसी, जो एक नाउन है। कॉन्टीजेंसी क्या है? एक नाउन है। इसका मीनिंग होता है फ्यूचर इवेंट और circumstances which is possible but can not be predicted with certainty. मतलब कोई भी जो भविष्य में इवेंट होने वाला हो तो उसको क्या है, जो पॉसिबल हो लेकिन उसके बारे में कुछ कह नहीं सकते हैं सर्टेन, माने निश्चित रूप से, तो उसको क्या बोलेंगे? कॉन्टीजेंसी, यानी कि अनिश्चित घटना। कोई ऐसा जो घटना जो क्या हो अनिश्चित हो, मतलब कोई फिक्स नहीं हो कि होगा या नहीं होगा, अनिश्चित, उसके बारे में हम लोग प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो इवेंचुअलिटी, पॉसिबिलिटी, प्रोबेबिलिटी या फिर चांस हो जाएगा या अनसर्टेनिटी। तो ये सब क्या हो गया, इसके सिनोनिम्स हो गए, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे प्लान का बात हो रहा है तो प्लान ए बी सी तीन तीन प्लान बना हुआ है, यानी कि कोई ऐसा चीज़ जो मान लीजिए कि प्लान ए फेल करेगा तो प्लान बी लगाएंगे, बी फेल करेगा तो प्लान सी लगाएंगे, यानी कि वो निश्चित नहीं है किसी चीज़ को लेके। नेक्स्ट वर्ड है drum up something. Drum up something की बात करें तो इसका मीनिंग होता है to get support, interest, attention etcetera from people by making an effort. मतलब कुछ एफर्ट लगा के, प्रयास करके किसी का सपोर्ट पाना, इंटरेस्ट लेना, लोगों का अटेंशन पाना, ठीक है, तो उसको ड्रम अप समथिंग बोलते हैं, यानी कि पक्ष प्रचार करना या संग्रहण करना, ठीक है, क्या करना, संग्रह करना। सिनोनिम्स की बात करें तो क्रूसेड, कैनवास, इलेक्टियोनियर या फिर गेदर, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, फार्सिकल। फार्सिकल एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है something that has farcical is ridiculously funny. मतलब कोई चीज़ जो फार्सिकल होता है वो क्या होता है, फनी होता है। क्या होता है, फनी होता है, ठीक है। यानी कि जो क्या हो फनी हो, जिस लोगों को हंसी आए तो हंसी का बोल सकते हैं इसका हिंदी मीनिंग। सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स रिडिक्यूलस हो जाएगा, प्रीपोस्चरस हो जाएगा, ल्यूडिक्यूलस हो जाएगा या फिर एब्सर्ड हो जाएगा। तो वर्ड क्या हो गया, फार्सिकल हो गया, जो एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग हंसी होता है, रिडिक्यूलस, प्रिस्पोटियस, ल्यूडिक्रस या फिर एब्सर्ड इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा सारे वर्ड। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। Thanks for watching. जय हिंद।